हेलो एवरीवन, आज हम class 9 chapter 6 seed structure and germination को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम जनरली पढ़ेंगे कि जो सीड है उसके स्ट्रक्चर को पढ़ेंगे और किस तरीके से सीड जो है वो जर्मिनेट करती है उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो पहला दे रखा है व्हाट इज़ अ सीड। तो before we talk about the germination of seed, it will be appropriate to refresh your knowledge what the three terms fruit, seed, grain actually means. मतलब इसमें बोला जा रहा है कि सीड को पढ़ने से पहले कि किस तरीके से सीड जर्मिनेट होती है उसको पढ़-, पढ़-, पढ़ने से पहले आपको ये नॉलेज होनी चाहिए कि फ्रूट्स किसे कहते हैं, सीड किसे कहते हैं और ग्रेन किसे कहते हैं। तो चलिए इसी को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो फ्रूट जो होती है एक प्रकार का इन लार्ज, अ, राइपेंड, अ, ओवरीज होती है। मतलब ओवरी जा, आ, जाकर आगे क्या होती है, फ्रूट्स बनती है और ओव्यूल जो है वो जाकर आगे सीड का निर्माण करती है। ठीक है, तो फ्रूट जो है एक प्रकार का इन लार्जेस्ट राइपेंड ओवरी है। The ovaries was form the fruit wall. जो ओवरियंस के जो वाल होते हैं वो फ्रूट के क्या बनाते हैं, वाल को फॉर्म करते हैं, जिसके अंदर क्या होती है, सीड इंक्लोज्ड होती है। The fruit protect the seed and help in seed dispersal. जो फ्रू-, फ्रूट जो होते हैं वो सीड को प्रोटेक्ट करते हैं और इन्हीं के वजह से सीड, अ, जो होती है डिस्पर्सल हो पाती है। क्योंकि अगर जैसे फॉर एग्जांपल मैं मैंगो ट्री की बात करूँ तो वहाँ पर मैंगोज हो रहे हैं, तो मो-, मैंगोज जो होती है वो का एनिमल्स उसे खाते हैं, अ, ह्यूमन बींग्स, तो एक जगह से दूसरे जगह वो सीड वो फ्रूट जा रहे हैं और साथ ही साथ उसके वजह से जो सीड्स है वो भी एक जगह से दूसरे जगह डिस-, अ, मूव कर रहे हैं। तो एक जगह से दूसरी जगह वो क्या होते हैं, जर्मिनेट होते हैं। अगर सीड वहाँ पर गिरते हैं और बेटर उन्हें एनवायरनमेंट मिलता है तो वो वहाँ पर जाकर जर्मिनेट होते हैं, पेरेंट्स ट्रीज से काफ़ी दूर जाकर वो जर्मिनेट होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर दे रखा है seed. Seed is a ripened ovule. Ovule जो होती है वही आगे चलकर सीड का निर्माण करती है। तो ये आपका एक राइपेंड ओव्यूल्स है। It contain a embryo which develop into a new plant. इसके अंदर क्या होती है, एम्ब्रॉय प्रेजेंट होती है जो न्यू प्लांट्स डेवलप्ड करती है। The seed coat protect the embryos from the mechanical damage. जो सीड कोट होती है सबसे आउटर कवरिंग होती है सीड की, जो क्या करती है, मैकेनिकल डैमेज होने से सीड को क्या करती है, बचाती है। फॉर एग्जाम्पल में आपका आ गया बीन सीड एंड पी। ग्रेन में देख रहा है grain as found in the maize. Grain जो होती है होता है वो हम जनरली देखते हैं मेज में, वीट में, ये सभी में, ये सभी क्या होते हैं, ग्रेन होते हैं, ग्रेन होते हैं। इज एक्चुअली the fruit, ये एक फ्रूट होती है in which the fruit wall, जो फ्रूट की जो वाल होती है और सीड कोट होती है वो दोनों एक दूसरे में फ्यूज्ड हो जाते हैं और फॉर्म करते हैं एक प्रोटेक्टिव लेयर्स को। तो अब हम और देखेंगे कि, आ, सीड के बारे में और इन्फॉर्मेशन गेन करेंगे। पहला दे रखा है it is a mature ovules after fertilization. Fertilization के बाद जो यहाँ पे ओव्यूल्स होती है वो क्या हो जाती है, मैच्योर हो जाती है। It contain a tiny living plants, the embryo develop from the fuse sperm nucleus and the egg nucleus. मतलब यहाँ पर जो एक लिविंग प्लांट्स होती है जो क्या कहलाती है, एम्ब्रियो होती है, वो एम्ब्रियो कैसे डेवलप होती है, जब आ, जब, अ, स्पर्म न्यूक्लियस जो है और एग न्यूक्लियस दो, दोनों का फ्यूज्ड होते, दोनों का फ्यूजन होता है तो एम्ब्रियो डेवलप होती है, वो उसी में वो कंटेन करती है लिविंग प्लांट को। The embryo remains in an in an inactive, inactive को हम बोलते हैं डोरमेंट कंडीशन, इनएक्टिव होती है state until expose to a favourable condition when it is germinate. मतलब ये तब तक, ये जो एम्ब्रियो है तब तक इनएक्टिव होती है जब तक उसको एक फेवरेबल कंडीशन नहीं मिल जाती जर्मिनेट करने के लिए। जर्मिनेट करने के लिए फेवरेबल कंडीशन क्या, क्या होनी चाहिए, सॉइल होनी चाहिए, सॉइल में बेटर अमाउंट में न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिशंस होने चाहिए, मिनरल्स होने चाहिए, फिर साथ ही साथ, अ, मतलब वहाँ पर ऑक्सीजन प्रेजेंट होना चाहिए। तो ये सारी चीज़, कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट होना है, ये सारी जो है फेवरेबल कंडीशन है किसी भी सीड को जर्मिनेट करने के लिए। ओके, वाटर की, वाटर होने चाहिए वहाँ पे, है ना। नाउ नेक्स्ट यहाँ पर दे रखा है the seed also contain a food material for the nourishment of the embryo, embryo during the germination. Seed जो होती है फूड मटेरियल को भी कंटेन कर, करके रखती है। जब वो जर्मिनेट करती है एम्ब्रियो तो उसको नरिशमेंट, उसको न्यूट्रिशंस की जो रिक्वायरमेंट होती है वो हमारे सीड जो है वो प्रोवाइड करती है एम्ब्रियो को। The embryo can withstand favor-, unfavorable condition of temperature, dot etc. मतलब बोला जा रहा है कि जो एम्ब्रियो है वो अनफेवरेबल कंडीशन में भी सर्वाइव कर सकता है, डिफरेंट टाइप के टेम्परेचर में भी, सूखे में भी, भी वो क्या कर सकता है, एम्ब्रियो है, विथस्टैंड कर सकता है। Some seed are known to remains dormant even, uh, up to 100 year और मोर। कुछ ऐसे सीड्स होते हैं जो जिनके एम्ब्रियो जो होते हैं इनएक्टिव होते हैं 100 ईयर और उससे ज़्यादा भी रह सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दे रखा है classification and structure of seed. Type of seed, broadly the seed are of two kinds. Seed जो होती है दो प्रकार की होती है, एक होता है मोनोकोटिलेडन्स, दूसरी होती है डाइकोटिलेडन्स। मोनोकोटिलेडन्स सीड जो होती है वो कंटेन करती है वन कोटिलेडन्स को, जैसे फॉर एग्जांपल है मेज और ग्रासेस।
डाइकोटिलेडन्स जो सीड्स होते हैं वो कंटेन करते हैं दो कैटिलेडन्स को, जो है एग्जाम्पल में पी ओ पी ग्राम बीन, ये सभी हमारे क्या हैं डाइकोटिलेडन्स सीड्स में कंसीडर किए जाते हैं। नाउ नेक्स्ट यहाँ दे रखा है सीड वेरिंग साइज। सीड जो होती है अपने साइज में वेरी करती है। कुछ सीड्स ऐसे होते हैं जो काफ़ी स्मॉल होती है। Some are, some are so small that they are barely visible to naked eyes. आप नग्न आंखों से उसको काफ़ी, मतलब उतने अच्छे तरीके से देख नहीं पाते हो। जैसे फॉर एग्जांपल है पॉपी सीड, जिसको हम बोलते हैं पोस्तू सीड भी बोलते हैं, orchid seed. Some are the quite large. कुछ ऐसे सीड्स होते हैं कंपैरिजन टू अदर सीड जो काफ़ी स्मॉल सीड होते हैं उसके कंपैरिजन में थोड़ी बड़ी होती है, जैसे कि watermelon, pumpkin and even in mango. Large seeds are those of coconut and double coconuts. ये दोनों ही क्या है लार्ज सीड में कंसीडर किए जाते हैं। The size, shape and structure of the seed of different plant vary considerably, but the basic structure of most the seed is same. मतलब बोला जा रहा है कि साइज, शेप और स्ट्रक्चर जो होती है सीड की उसमें डिफरेंस देखने को मिल सकता है, लेकिन जो बेसिक स्ट्रक्चर हो जो होती है मोस्ट सीड की, मैक्सिमम सीड की जो बेसिक स्ट्रक्चर होती है वो क्या होती है, सेम होती है। कहने का मतलब बेसिक स्ट्रक्चर मतलब सीड कोट्स होंगे, कोटिलेडन्स होंगे, एम्ब्रियो होगी, ये बेसिक स्ट्रक्चर है जो कि हर एक सीड में मैक्सिमम सीड्स में सेम होती है। On the basis of endosperm seed are classified as, अगर हम बेसिस ऑफ इंडोस्पर्म के हिसाब से अगर सीड को क्लासीफाई करें तो इसको हम दो पार्ट में क्लासीफाई करते हैं। पहला क्या है एल्ब्यूमिनस, दूसरा क्या है एक्सोल्ब्यूमिनस। तो एल्ब्यूमिनस क्या है, एक प्रकार का इंडोस्पर्मिक जो सीड्स होते हैं उनको बोलते हैं एल्ब्यूमिनस। इसमें कैटिलेडन्स जो होती है वो थिन होती है और मेम्ब्रेनस होती है। थिन होने के रीज़न क्या है कि यहाँ पर कोई भी फूड स्टोर नहीं होता है। जैसे जनरली बहुत सारे सीड्स में क्या होते हैं, जो जो फूड्स होती है वो स्टोर होती है कैटिलेडन्स में, ताकि जब एम्ब्रायो जब जर्मिनेट होती है, जर्मिनेट में germination के टाइम में एम्ब्रायो को जो नरिशमेंट की रिक्वायरमेंट होती है वो कैटिलेडन्स उसको प्रोवाइड करता है, जो फूड उसके अंदर स्टोर होती है, ठीक है। लेकिन एल्बुमिनस जो सीड्स होते हैं उनमें कैटिलोडन्स में कोई भी फूड स्टोर नहीं होता है। दैट्स वाई कैटिलोडन्स इसमें क्या होते हैं, थिन होती है, पतली होती है और इसमें एंडोस्पर्म परसिस्ट करता है। एंड डाइकोटल, डाई, डाइकोट एल्बुमिनस सीड्स जो है वो क्या है, पॉपी, कस्टर्ड, एप्पल, ये सभी हमारे डाइकोट एल्बुमिनस सीड्स हैं। नेक्स्ट आपका क्या है, मोनोकोट एल्बुमिनस सीड। इसमें आपका आ गया सीरियल्स, मिलेट्स, पाम।
नेक्स्ट यहाँ पर दे रखा है exol albuminous, exalbuminous seeds non endospermic. ये क्या है, नॉन एंडोस्पर्मिक को हम बोलते हैं एक्सोल्ब्यूमिनस सीड्स। इसमें क्या है, in such seed the cotyledons store food and become thick and fleshy. इसमें क्या होती है कि कोई भी एंडोस्पर्मिक चीज़ें नहीं प्रेजेंट होती है, दैट्स वाई यहाँ पर जो कैटिलोडन्स होती है वो, वो काफ़ी थिक होती है, उसमें क्या होता है फूड स्टोर होते हैं। जिसमें सीड में एंडोस्पर्मिक प्रेजेंट होती है उनमें सीड जो होती है उन्हीं में सीड स्टोर होती है, कैटिलोडन्स में सीड, उन्हीं में फूड स्टोर होती है, उन, कैटिलोडन्स में फूड स्टोर नहीं होती है। जो नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं उनमें क्या होता है, उनमें एंडोस्पर्मिक प्रेजेंट नहीं होता है, जिसके वजह से जो फूड है वो कहाँ पर स्टोर होती है, कैटिलोडन्स में स्टोर होती है, ताकि ये जो फूड है उसका यूज किया जाता है, यूटिलाइज किया जाता है जब एम्ब्रॉय, जब germination के टाइम में एम्ब्रॉय को न्यूट्रिशन की रिक्वायरमेंट होती है, उस टाइम में इस फूड का यूज कर लिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर दे रखा है डाइकोट एक्सोल्ब्यूमिनस सीड्स जो है ग्राम हो गया, पी हो गया, मैंगो, मस्टर्ड। मोनोकोट एक्सोल्ब्यूमिनस सीड्स में आपका आता है वेलिसनेरिया, ऑर्चिड, एम्फो, एमोर्फोफेलस, ये सभी हमारे क्या है एग्जाम्पल है एक्सोल्ब्यूमिनस सीड्स के। नेक्स्ट यहाँ पे हम देखेंगे the bean seed. There are a number of different kind of bean such as the broad bean, uh, lima bean, French bean. मतलब बीन्स की बहुत सारी वैरायटी होती है, but the general structure of their seed is the same. लेकिन जनरल स्ट्रक्चर अगर हम बात करें तो सारे के सेम होती है। जनरल स्ट्रक्चर मीन्स सभी में डाइकोट, अ, होते हैं, मतलब दो कैटिलोडन्स होती है, सभी में एम्ब्रॉय प्रेजेंट होती है, तो ये सारी जो, अ, जनरल स्ट्रक्चर है वो जो सीड्स में है वो सेम होती है। Most are kidney shaped with a convex and concave side. एक साइड जो होती है कन्वेक्स साइड, कन्वेक्स शेप की होती है, दूसरी जो साइड्स होती है वो कॉन्केव साइड की शेप की होती है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने यहाँ पे फिगर्स दे रखे हैं बीन सीड्स के। जैसे कि सबसे आउटर वाली जो पार्ट है उसको हम टेस्टा बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको हाइलम प्रेजेंट है, ये वाली जो पार्ट है ना, this is called hilum, see this is called, wait, this is called, जो व्हाइट कलर का यहाँ पर दिख रहा है ना, ये कहलाता है हाइलम। ओके, और सबसे आउटर कवरिंग होती है उसको टेस्टा बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पर, अ, जनरली आप जरा ध्या-, ध्यान से देखो तो वन साइडेड जो है वो एक, अ, अ, दोनों जो साइडेड दिखा रहे हैं वो एक कनकेव और कन्वेक्स शेप के नजर आ रहे हैं। ठीक है, दैट्स वाई यहाँ पे जो दो साइडेड होते हैं वो कन्वेक्स एंड कनकेव साइड के होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर कोटिलेडन शो कर रखा है, जो कि अगर आप इसके सीड कोट को रिमूव करते हो तो दो पार्ट में आपकी कोटिलेडन सेपरेट हो जाती है, दैट्स वाई इसको हम बोलते हैं डाइकोट, ठीक है। यहाँ पर एम्ब्रियो के अंदर दो चीज़ें प्रेजेंट होती है, रेडिकल एंड आपका होता है प्लूम्यूल, ठीक है। रेडिकल एंड प्लूम्यूल्स प्रेजेंट होती है, जो कि आपके यहाँ पर दिखा रखे गए हैं। ये आपकी क्या है, एम्ब्रियो वाली पार्ट है और इसमें दो चीज़ें प्रेजेंट होती है। सबसे अपर वाले पार्ट को हम बोलते हैं प्लूम्यूल और नीचे वाली पार्ट जो है वो रेडिकल है। रेडिकल क्या करता है, आगे चलकर रूट का निर्माण करता है और प्लूम्यूल जो होती है आगे चलकर शूट का निर्माण करती है, ठीक है। और जो बीच में प्रेजेंट है जैसे पतली से स्टेम लाइक स्ट्रक्चर, उसको बोलते हैं हाइपोकोटिल, इसको हम बोलते हैं हाइपोकोटिल, ठीक है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा समझा दूं कि यहाँ पर टेगमेंट होता है, टेगमेन होता है टेस्टा के बाद, मतलब जस्ट आउटर कवरिंग के बाद वाली जो लेयर होती है उसको टेगमेन बोलते हैं। इपी, इपिकोटिल आपका प्रेजेंट होता है यहाँ पर, इपिकोटिल इसे हम बोलते हैं, ठीक है। इपिकोटिल यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। एंड नेक्स्ट कोटिलेडन्स तो पता ही है। नाउ नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं seed coat consist of a testa. Seed coat में क्या होती है, प्रेजेंट होती है testa, the outer most hard brownish covering, ये काफ़ी आउटर मोस्ट होती है और सबसे हार्ड ब्राउनिश कवरिंग होती है। It protect the delicate inner part of the seed from the injury and from the attack of the bacteria, fungi and the insects. ये जो टेस्टा है वो जनरली एक जो इनर पार्ट है सीड की उसको इंजर्ड होने से बचाता है, किसी भी तरीके से बैक्टीरिया, फंगाई और इंसेक्ट को अटैक होने से इनर पार्ट के जो इनर पार्ट प्रेजेंट है सीड के अंदर उससे बैक्टीरिया उसको बचाता है, बैक्टीरिया, फंगाई और इंसेक्ट से, ठीक है। टेगमेंट जो होती है is a thin inner layer lying next to the testa. Testa के जस्ट तुरंत बाद आपका क्या होता है, टेगमेंट होता है। This also is protective. Hilum is a distinct, hilum को देख लेते हैं। हाइलम जनरली इसको बोलते हैं, मैंने भी बता ही दिया, व्हाइट वाला जो पार्ट यहाँ पर शो हो रखा है सीड में, यही क्या कहलाती है, हाइलम कहलाती है, ठीक है। तो हाइलम क्या दे रखा है, is a distinct whitish oval square on the concave side. ये कहाँ पर प्रेजेंट होता है हाइलम, तो ये जनरली प्रेजेंट होता है कनकेव, कनकेव साइड में। तो this side is nothing but concave side है ना, कनकेव साइड में प्रेजेंट होता है। ओके, नाउ नेक्स्ट यहाँ पर दे रखा है it represent the spot where the ovules was attach to the ovary wall through the placenta. मतलब यहाँ पर क्या होता है, एक स्पॉट प्रेजेंट होती है जो क्या करती है, ओव्यूल को अटैच करती है ओवरी, ओवरी से थ्रू द प्लेसेंटा के जरिए, ठीक है।
नाउ नेक्स्ट यहाँ दे रखा था टाइनी पोर माइक्रोपाइल्स, जस्ट उसके तुरंत जस्ट उसके नीचे होती है माइक्रोपाइल। सी यहाँ पर दिख सकता है, ये देखिए जो व्हाइट कलर का यहाँ पर दिख रहा है छोटा सा पार्ट, ये ये आपकी क्या कहलाती है, माइक्रोपाइल, ठीक है। Micropyle is situated, uh, situated close to the hilum. It marks the opening through which the pos-, uh, pollen tubes had entered the ovule. ये क्या करता है, एक ओपनिंग प्रोवाइड करता है जो क्या करता है पोलन ट्यूब को ओवरी तक इंटर, इंटर कराता है। मतलब एक, एक ओपनिंग होती है जो पोलन ट्यूब को ओवरी तक कनेक्ट करती है। माइक्रोपाइल सर्व टू फंक्शन, इसके जनरली दो फंक्शंस होते हैं। पहला फंक्शन है व्हेन सोक इन वाटर, जब आप उसको वाटर में किसी भी सीड्स को वाटर में सोक करते हो तो ये क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है वाटर को मेनली थ्रू दिस माइक्रो, माइक्रोपाइल। इस माइक्रोपाइल के जरिए वो क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है वाटर को and make it available to embryo for germination. Of course germination के लिए, किसी भी सीड के germination के लिए आपको वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, तो वाटर जो है वो सोक होता है किसके ज़रिए, तो माइक्रोपाइल के ज़रिए, और जिसके वजह से जो एम्ब्रियो है वो अवेलेबल हो जाता है जर्मिनेट होने के लिए। It provide for the diffusion of respiratory gases for the growing embryo. मतलब ये एक डिफ्यूजन प्रोसेस के ज़रिए वो क्या करता है, गैसेस का एक्सचेंज करता है, जिसके वजह से जो एम्ब्रियो है बेटर तरीके से ग्रो कर पाती है। क्योंकि किसी भी एम्ब्रियो को ग्रो अप करने के लिए गैसेस की भी रिक्वायर, मतलब गैसेस का एक्सचेंज की भी रिक्वायरमेंट होती है, वो भी आपके माइक्रो, माइक्रोपाइल के ज़रिए ही होता है गैसेस का एक्सचेंज, ठीक है। Below the seed coat are two thin thick cotyledons, मतलब इसमें थिक कॉटिलेडन्स प्रेजेंट होती है, which contain food for the embryo and protect it. अब यहाँ पर बीन जो है वो एक ऐसा सीड हो गया तो वो है आपका एक्सोलबुमिनस सीड्स होंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर, अ, कोई भी इलेक्ट्रो एंडोस्पर्मिक नहीं है, नॉन इंडोस्पर्मिक है, दैट्स वाई यहाँ पे जो फूड है वो कहाँ पे स्टोर हो रही है, तो कैटिलोडन्स में स्टोर हो रही है, जिसके वजह से कैटिलोडन्स जो है वो थोड़ी थिक है। नाउ नेक्स्ट यहाँ दे रखा है on carefully separating the two cotyledons, अगर आप काफ़ी केयरफुली तरीके से अगर सेपरेट करते हो दो कैटिलोडन्स को तो आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा एक tiny embryo can easily be seen attach to one of the cotyledons, किसी एक कैटिलोडन्स पे वो अटैच्ड होगी। The embryo consist of two parts, उसमें दो पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं, एक होती है रेडिकल जो बा-, बाद में जाकर रूट का निर्माण करती है, और एक होती है प्लूम्यूल जो बाद में जाकर किसका निर्माण करती है, शूट का, जो आपके पिक्चर में दे रखा था, मैंने जो डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले। The plumule consist of short stem, plumule में आपका एक शॉर्ट स्टेम भी होता है with the pair of tiny leaves, जिसमें आपके क्या होते हैं, दो पेयर होते हैं टाइनी लिप्स के, and growing point between them, और उसके बीच में क्या होता है, सी यहाँ पर आपके दो लिप्स है ना, और इनके बीच में यहाँ पर क्या होता है, ग्रोइंग पॉइंट्स होती है जहाँ से वो ग्रो अप करती है आगे की ओर, ठीक है, जो शूट्स है वो ग्रो अप करती है। नेक्स्ट जो नोट यहाँ तक हमने कर लिया, हमने में, हमने पूरी तरह से बीन को कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट क्लास में हम मेज ग्रेन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को हम यहीं पर क्लोज करते हैं। Thank you.
ये पूरा कर लिया था सब टेरिफाइड और स्कूल सब चीज।